हेलो एवरिवन विल्कम टू माई चैनल पीकी कोमर्स स्टेडी तो फ्रिंस कैसे आप लोग आसा करती हूँ आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे रच्छे सपनी पढ़ाई कर रहे होंगे तो आज किस वीडियो में आप लोगों के लिए मैं वीकॉम समस्टर फाइब के करें और बेल बटन पर क्लिक करके और पर क्लिक जरूर कर लिजिएगा ताकि जब भी मैं वीडियो प्लूट करूंगे इसका नौटिफिकेशन सबसे पहले आप लोग को मिल जाएगा चलिए वीडियो को मैं आगे बढ़ाती हूं तो फ्रेंड्स आज किस वीडियो में वैस लोग करने हैं कि मैक्रोविक्ष्थेंग ईककोनोमीक्स ठीर मैकरो एकब्लोफिक्ष्थ वीक्यरा प्रेंड्स करेंड्स चैлिकर को मैंड्सैड्स लेइं लूग को प्छा जा सकता है इश ا कं अ न्यविजिए ओधिवी को इक póल कि नियोग भी मौइवक्ष पूश्थ पू यानि कि अर्थ सास्त्र क्या है different explain different types of economics tabular form में यानि कि आप लोग को बतलाना है कि economy क्या है और इसके different different type किस type के है tabular form में तो उसको explain करना है four number questions क्या आता है four number questions मैं आप लोग को पूछा जा सकता है कि what is central problems of and economy what to produce how to produce and from home the produce तो यानि कि central problem क्या होता है economic के लिए और इसको किस तरह से उत्पादित किया जाता है कैसे उत्पादित किया जाता है और किसके साथ में कैसे produce किया जाता है इसको explain करना है आप लोग को next five number questions में आप लोग को पूछा जा सकता है friends तो देखिए यहां पर आप लोगों का दो तिन questions इसी में include है what is consumer equilibrium law of dimensions marginals utility and consumers equilibrium using utility analysis and relations between T U and M U table तो यह T U और M U table क्या है इसके बिच के relation को बतलाना है आप लोग को और consumer equilibrium के utility को explain करना है next number question six number पर क्या आ जाता है what is wizard यानि कि wizard क्या है how many types of wizard difference between wizard land and wizard set यानि कि आप लोग को explain करके बतलाना है कि बज़ट क्या होता है अब next number question में आप लोग को पूछा जा सकते है what do you mean by theory of demand यानि कि मांग के सिधान से आप क्या समस्ते हैं इसमें भी आप लोग को दो तिन questions included है और very very important topic है law of demand यानि कि मांग के नियम determinants of demand why demand curves law downward यानि कि मांग की वक्र नीचे की और क्यों जुकी होती है इसको आप लोग को explain करना है और इसमें आ जाता है difference between contractions of demand and decrease in demand इसको भी आप लोग को explain करना है next question आ जाता है 8 नमबर पर कि produce functions and returns to factors यह जो टॉपिक है यह भी काफी important है law of variables proportions with schedules and curve के बारे में बतलाना relation between tp and mp ap and mp 9 नमबर टॉपिक पर क्या आता है what is cost यानि कि लागत क्या explain its relation between ac and mc and curves tvc and tc तो उमीद इसको आप लोग के लिए काफी comments जरूर किजिएगा और next आप लोग कौन से subject के important questions चाहिए यह भी जरूर comments किजिएगा thank you